आप सब के लिए बहुती चटपटी मस्तालेदार खिचरी की रेसेपी और इसको बनाने के लिए मैंने भीगों के रखा है दाल और चावल तो एक कप चावल एक कप दाल लिया है मैंने आप चाहे तो दाल थोड़ा कम भी कर सकते हैं इसे अच्छी तरह से वाश करके और आप देख रहे हैं चावल और दाल है उसके उपर डेर इंच के उपर लेबल तक मैंने पानी डाल दिया है और साथ में नमक, हल्दी और थोड़ा सा सरसो तेल डाल के मैं इसे बॉयल कर लूँगी बस एक सीठी लगाऊंगी तो ये देखिए आप स्वाद नमक डाल ले और ह दाल रही हूं हींग और पंच फोरन और साथ में कटेवे प्याज तो पंच फोरन डालने से खिचरी की जो खुश्बू है वह एकदम चेंज हो जाएगी बहुत ही यमी टेस्टी हो जाएगी आप चाहते हैं तो सिर्फ जीरा भी और तेज पत्ता डाल के भी बना सकते हैं य जलू सौकी गाजर मोटे कटे हुए हरी मिर्चे तो इन सब चीजों को मिला के मैं धक्कल लगा लगा के पकाऊंगी ताकि सब्जिया गल जाए तो इस तरह से धीमी धीमी आज पे आप इसे पकाईए और ये खिचरी में बना रही हूँ इस्पेशली रेनी सीजन के लिए जो अभी चल रहा है बारिश का मौसम हमारे कुलकता में एब्रीडे बारिश हो रही है तो उसमें ये गर्मा गर्म खिचरी बहुत अच्छी लग लगा के कुकर को आज से उतार लिया है और ये सब भून गई है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चमच धनिया पाउडर और एक चमच पाव भाजी मसाला तो इससे बहुत ही चट पटा टेस्ट आएगा कि देखे दाल चावल पक गए है अब इसमें मैं मिक्स कर दूं पानी कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा पानी गरम करके और मिला दिया है एक गलास गरम पानी मैं इसमें मिला दिया है अगर आप भी पानी मिलाए तो आप गरम करके मिलाए ठंदा ना मिलाए और इसके साथ मैं डालोंगी घी और दाल चावल सबजियों को चार से पाच मिनिट पका लोंगी इतनी देर में सबसिया गल जाएंगी और इसमें डाल रही हूं है गरम मसाला घी डाला है मैंने तो यह देखिए बहुत सुंदर लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है इसके साथ आप गरम गरम एक पोज ओमलेट सब कर सकते हैं या फिर अचार के साथ या बैगन के पकोरे या फिर आलू का भरता बहुत सारी चीजे हैं जो आप इस खिचरी के साथ सर्फ कर सकते हैं और अगर कुछ भी नहीं तो सिर्फ अचार के साथ भी यह खिचरी बहुत अच्छी लगती है तो आप लोग भी बारिश के सीजन में यह खिच रखा है एक पोच और कुछ सैलेड और आप इस खिच्री को बच्चों को भी दे सकते हैं हेल्दी भी है और टेस्टी भी है तो आप लोग जरूर बता ना कि आपको यह कैसा लगा और मैं मिलती हूँ एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक टाटा बबाई एंड स्टे सेफ, स्टे हबपी